जब हमको बोध हो जाता है कि जीव कौन है, ब्रम्र कौन है, माया असल में है क्या, तो फिर कहीं दूसरा दिखाई नहीं देता है, केवल परमाक्मा दिखता है, अपनी भी तर्भी बाहर भी जगत के कंड कंड में वही नज़र आता है। भगवान स्री राम चलते चलते भरद्वाजी के आश्रम से बालमिकी जी के आश्रम पहुच जाते हैं। बालमिकी जी बहुत प्रसन होते हैं भगवान से मिल करके, उनका सम्मान करते हैं किनका बालमिकी जी भगवान स्री राम का। समाचार पूछते हैं बालमिकी जी, कि अयोध्या सब ठीक ठाक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं कोई समस्या नहीं, भगवान कहते हैं प्रभु आपको तो सब कुछ पता है, आपको भूद भी पता है, जो हो चुका, जो हो रहा हो भी पता है, और जो आगे होने वाला है, उसका भी आपको भली भाती ज्यान है, इसलिए आपको क्या मैं अलग से बताओं, सारी घटना से आप पहले ही परचित हैं, थोड़ी दिर बाचित होती हैं, फिर कहते हैं भगवान राम, कि मुझे कोई ऐसा जगह बताईए, जहां पर मैं कुछ समय इस्थीर होकर रहूँ, चौदव वर्स लागतार चलते तो नहीं रहना न, कहीं टिकना भी पड़ेगा, रुकना भी पड़ेगा, बालमी की जी कहते हैं, आपको भी क्या बताना, कौन सी इसी जगह है, जो आपसे छुपी हुई है, अगर हम सब कुछ जानते हैं, तो आप भी तो सब कुछ जानते हैं, जगु पेखन तुमु देखनि हारे, विधिहरि संभु नचावनि हारे, तेउन जानही मरमु तुम्हारा, औरु तुमही को जाननि हारा, सोई जानई जेही, देहु जनाई, जानत तुमही तुमही होई जाई तुमरे कृपा, तुमही रगु नंदन, जानही भगति भगत उरचन्दनू तुमरे कृपा, तुमही रगु नंदन, जानही भगत भगत उरचन्दनू नरतन भरे हूं संत सुरत आजा, कहा हूं करा हूं जस्ता खृत राजा पूछे हूं मोही कि रहूं कहा मैं पूछत सकुचा जहन हों हूं तहां दे हूं कहीं तुमही देखावं था यह सी आड़ा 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 कि झाल टैसीर आंगे, झाल ढाल कि उे सी आंगे, से तो जाल सियावर राम चंद्र की जै ववन सुत हनुमान की जै बुलो भई सब संतन की जै उमापति महादेव की जै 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 सीतारा जै जै रादेशाम अभी हमने क्या बुला थोड़ देर पहले बताया ना कि जब हमें बोध हो जाता है ब्रह्मुत के स्वरूपका जीव के स्वरूपका माया के स्वरूपका तो कुछ भी हमको अलग अलग नहीं दिखाई देता है हर जगह हमको परमात्मा दिखते हैं हर चीज में परमात्मा दिखते हैं हम में और बाहर सब जगह तो यही बात यहां बताई गई है बालमी की जी कहते हैं कि हे प्रभो आपको सब कुछ पता है कुछ आपको अलग से क्या बताना डामजी के बारे में बहुत सूंदर बात कहते हैं सोई जाने ही जेही देहु जनाई जानत तुम्ही तुम्ही हो जाई आपको जाना बहुत खुत कठिन है लेकिन यदि आप चाह लेंगे न तो चाहना आपका जो है किसी को बहुत आसानी से आपका ज्ञान करा देता है और जानते कब होता है ये जब भक्त अपने भगवान को अपने इश्ट को भीतर से प्रेम करता है एक जगा आता है उत्तर करने बगवान को पाने के लिए आपको मेहनत नहीं करना है वसे एक काम करना है राम जी कहते है निर्मल मन जन सो मोही पावा मोही कपट छल छेद्र राम्हा तो बस अपने मन को निर्मल करना है पवित्र करना है एक बार अगर हम भगवान को जा लिये न तो हम पुरी तरसे भगवान से युप्त हो जाते हैं भगवान के जो लक्षण है स्वरूप के लो हम अच्छे से समझ पाते हैं वो हमारा बोध रूप हो जाता है यह प्रभू आप पूछ रहें कि मैं कहां रहूं तो सुनिए कहां रहिए यहाँ पर बालमिकी जी ने बड़े समस्दारी से भगवान से प्राधना किया कि यह प्रभू स्थूल रूप से तो आपको मैं बताऊंगा कहां रहिए लेकिन सुक्ष्म रूप से इन इन जगों में जरूर रहिए इसको कहते हैं राम निकीत मतलब राम जी का घर और यह बहुत प्रसिद्ध चौपाईयां हैं कहीं न कहीं आप सुने होंगे सुनिए और आनंद लीजिए और उसका अर्थ समझे जिन के स्रवना समूद्र समाना कथा तुम्हारि सुभग सरिनाना भरहि निरंतर हो ही न पूरे तिनके हिय तुम्हा कहु ग्रिहरूरे लोचन चातक जिनकरी राखे रही दरस जाला धर अभिनाशे जस तुम्हार मानस भी मलाहं सिन जीहा जासू मुक्ता हल गुनगन चुनई राम बसं यतासू प्रभु प्रसादर सुची सुभग सुभासा सादर जासू नहाई नितनासा मंत्र राजुनित जपही तुम्हारा पूजही तुम्ही सहित परिवारा दाम कोह मदमान नमोहा लोगन छोगन रागन द्रोहा सबके प्रिया सबके हितकारी सबके प्रिया सबके हितकारी दुख सुख सरसके संसादरी जैसी आराम या जैसी आराम जैसी आराम मे जैसी आराम राम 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 रा रहा है, एक कान में जो कथा जाता है न तो क्या हाँ, इसका असर का होता है, कान पवित्रनी होता है, कान के साहारे रिदे में जाकर के आपके भीतर की जो ना, कलमश है, जो मलीनिता है, उसको धू दीता है, और भगवान, क्या बुले? तो कुल मिलागे अपने मन को निर्मल करना है जो चातक की तरह अपने आँखों को हमेज़ा टिका के रखे हैं भगवान को देखते जा रहे हैं, उनके रूप को नहीं हारते जा रहे हैं ऐसे लोगों के आँखों में परमात्मा निवास करते हैं जो हर पल भगवान का गुणगान करते हैं, ऐसे लोगों के कंठ में परमात्मा निवास करते हैं आप इस संगीत को ऐसे हलका मत लेना, यह संगीत साक्षात ब्रह्म का रूप है और इसे नाद ब्रह्म कहते हैं तो अगर आप भजन करोगे, भीतर से भाव से युक्त होकर भजन करीगा तो उसका जो प्रतिबीम्ब बनेगा वो अत्यन्त अनुपम और सुखद होगा जब भोजन बनाईए तो उस भोजन को भगवान मालिक साहब को अर्पित करिए पवित्ता से बनाईए तो भोजन आपका प्रसाद हो जाएगा और इस तरह भगवान आपके रिदय में निवास करेंड़े जो निष्ठा से पुरे इमानदारी से भगवान के मंद्र का जब करता है सब परिवार उसके जीवन में भगवान तगट होते हैं निवास करते हैं जिसके बीतर काम, क्रोध, लोब, मान, मद्र इस सब नहीं हैं इन सब चीजों का विस्तार करनी की ज़रूत नहीं हम सब को पता है यह हमारे जीवन में कितना है, कितना नहीं है कैसे इसको निकालें, कैसे इसको कम करें इसको हटाएंगे तो आपके जीवन में परमात्मा का वास आरांग होगा सबके प्रिय सबके हितकारी जो लोग सबको प्रेम करते हैं और जिन्हें हर कोई प्रेम करता है जो सब का भला करते हैं अगर ऐसा भी जीवन है न तो परमात्मा आपके जीवन में निमास करते हैं दुख हो, सुख हो, कोई मान कर दे, कोई अपमान कर दे सम रहो, अपने कमाई का ये फल है, मिल रहा है, ले लो और नहीं लोगें तो जबरजस्ती देंगे इस पर जान लो कि फल तो लेना ही पड़ेगा उदाहरन मोथ बड़े-बड़े हैं, बार-बार कि उनको याद करना आदमी कितना बचने की कोशिस करता है बच पाता है अपने कर्मों से, नहीं बच पाता है अगर वो अदालत से बच जाता है तो भगवान के दरबार में नहीं बच ता है कुछ नुकुछ ऐसी हादिसे उसके जिन्दगी में हो जाते हैं कि जीवन बच छेलता रहता है जो लोग दूसरों के गुणों को अपने जीवन में सामिल करते हैं और उसके अंदर दिखने वाले औरगुन को भुला देते हैं ऐसे लोगों के रिदय में प्रभू आप वास करिए जब जीवन में कुछ अच्छा अच्छा करे ना तो जो लोग ये कहें कि प्रभू सब आपके कृपा से हुआ है बुरा हो तो ये कहें कि हमारी गल्ती से हुई होगी ऐसे सज्जन भक्तो के रिदय में आप वास करिए हम लोग साथ क्या होता है अच्छा तो हमने किया घर हमने बनाया गारी हमने खरीदा बच्चा हमने पैदा किया है सब कुछ हम ही करते हैं और जब कुछ बीपत आजाता है आफ़त आजाता है ये बगवान हम कहां भी गारते हैं आपका सब्वारे ही साथ है गल्ती जहां भी हम करते हैं हमारी अपनी अलपक्यता नादानी के कारण हमसे वो चूक हो जाती है और उसका दोस्परिणाम भोगना पड़ता है जहां कुछ अच्छा होता है भगवान की करपा के कारण होता है आदमी के तो एक ठो छोटा सा रोह टूट हो जाए ना सरीर के अंदर आदमी पनपना के रोता है चिलाता है जिगता है क्या सामरते है छोटा सा दर्द नहीं सै सकते है इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि जब लब्दियां जीवन में आए ना तो उसको भगवान की कृपा मानिये अपने कुल खांदान का पुन्य मानिये पूरु जनम में आपने कुछ अच्छा किया होगा तो आज आपके जीवन में वैभाव है आप देखिए रामदेबाबा जी है और योगी आदितिनाद जी है इमत सोची कि इस जनम के दिमाग लगा के पॉलिटिकल हथकंड़ा अपना करके और सीम बन गया सीम तो उनके बरें कोई सोची नहीं सकता क्यों बनेंगे उनी को नहीं पता था कि हम सीम बन पाएंगे आखी आखी नहीं कितना ववालता ये बनेंगे वो बनेंगे उने खटाक से बन गया अरे इसको ठीक करिए ने कोई लोग आप लोग पढ़े लिखे लोग है इतना नहीं महलग पर सेकते हैं तो आओ मांगो मेरे से गुसा आएगा मेरे पर इसका पैंट पहना दीजिएगा और करके उसको लगा दीजिएगा आप लोग को लगता होगा इस अब क्या अरे बहुत बड़ी ताकत है हम आपके पास आएं तो इसी किदम पे आएं हमको कोई हमारा बहुत मिलना जुलना होता रहा लेकिन जब आपकी चीजें आपको नज अधर आती हैं सामने कि ठीक हो रही है तो औरों को भी सुख मिलता है ना तो हमारा नाम है डिजिटल बाबा ठीक है हस लेजिए लेकिन यह सही बात है और हमको जो करीब सी जानते हैं उनको पता है कि हमारा टैलेंट क्या है सब काम कर लेते हैं तो हम थोड़ी सी बात करके निकल जाते हैं यह जो जीवन में जब अर्दस्त परिवर्तन आता है जब अर्दस्त उपलब्धियं आती है ना वो केवल भगवान के कृपास होता है पिछले जनम का कुछ पुन्य होता है रामदेव बाबाजी को देखो दुनिया के सबसे अर्फ शमीर तो है ना ने तो बाबा को तो भीखारी समझते इज़्जत नहीं करते थे दो तीन बाबा के होने से हम लोग को भी कालर टाइट करके निकलना अच्छा लगता है मैं नेट्व पले समारा गॉर्गपुर है तो आप कहीं कोई पूछता है तो सब को मालूम है मै यह माचल सही बहुत कोई घुस के पूछता है तो बताना पड़ता है गोरकपुर मेरा जन्मस्थान है अच्छा तब आप योगी जी से जूड़े होंगे हम आज तक नहीं मिले हैं जब से सीम बने हैं तब से नहीं मिले हैं वो दूसरे अलग-अलग वजह हैं आदर सम्मान इसलिए आपको बता रहे हैं उन्हीं के स्कूल के हम छात रहे हैं और सामने घड़े हो जाएंगे तो अच्छे सो पहचान ही लेंगे गुरुजी महराजी लेकिन बड़े लोगों से जितना दूर रहो ना उतनी सलामत रहोगे बड़े लोगों बड़े खतरनाव होते हैं आ इसलिए दूर रहो बच्ची रहोगे खुश रहोगे इसी चला की करन बड़े बुजरुगों के पास नहीं जाते हैं किनारे किनारे कटी रहते हैं एक तो दुनिया अमर कर ग्यान देते हैं बड़े लोग फालतु में और उनको नहीं पता हो सारा ग्यान आउट्डेटेड ह हो चुका है अब नोकिया 1100 के बारे में बताओगे आजकल आइफ़ोन 10 का जबाना है आप कोगे हमने नोकिया लिया था तब लिया था जब किसके वास पून ही नहीं था अच्छा तो चलिए सबका सम्मान है सबके आदर सबके ग्यान का आदर है तो जीवन में परमात्मा के कृपा से ही बड़ी बड़ा परिवर्तन होता है और कृपा पाने के लिए अपको प्रयास करते रहना होगा तो इस तरह से बहुत सारी बाते बताते हैं कुल मिला के सार सा समझ लीजिए कि जो जीवन में हर पल भगवान को पाने के लिए हर कोशिस करता रहेगा ना उसके रिदह में परमात्मा निवास करते हैं और अंत में कहते हैं कि हे प्रभू चित्र कूट गिर कर रहू निवासू तह तुम्हार सब भाति सुपासू नदी पुनीत पुरान बखानी अत्री प्रियानि जत्त पबलानी चित्र कूट महिमा अमित कही महा मुनिगाई आई नहाए सरित बरा सिय समेत दो भाई भगवान अंत में चित्र कूट आते हैं बाल मेही जी के बताने पर और जब भगवान को देखते हैं तो चित्र कूट मतलब जंगल ठीक है और जंगल में कौन लोग रहते हैं हमारे जिसा बहुत समझदार लोग नहीं रहते हैं उनका जीवन बड़ा नेचुरल होता है बहुत प्राकरतिक होता है तो कोल बेल किरात ये सब लोग आते हैं भग प्रणाल करते हैं तो आके भगवान को प्रणाम करते हैं और भगवान से कहते हैं भगवान आपको बताएं हम सब आपकी एक सेवा करेंगे भगवान मनी वन मुस्कुराते हैं कहते हैं क्या करना चाहते हो मेरी सेवा क्या करना चाहते हो तो बोलते हैं कि आप इस बात से बि और यह जो निशाद राज घुई हैं वो यहीं पर भगवान के लिए एक घास फुसकी सुन्दर सी परण कुटी बनाते हैं लखन जान की सहित प्रभू राजत रूचिर निकेत सोह मदन मुनिवेश जनूरत तिरितु राज समे सियाबर राम चंद्र की जै अवन सुत हनुमान की जै बोलो भाई सब संतन की जै उमापति महादेव की जै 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 सीतारा जै जै राधेशा तो भगवान थोड़ा अच्छे से अब अपनी कुटिया में रहेंगे अभी मुझे बदे समय कितना बचा है साथ पैतालिस हो गया है ठीक है तो फिर हम लोग क्या करते हैं आज की कथा को हम यह विराम करते हैं एक भजन सुन लेते हैं और आगे की कता कल सुनेंगे ने तो अगर हम भूश जाएंगे ना सब्जेक्ट में फिर हम फस जाएंगे तो इसलिए ठीक आने पहुच गया भगवान जी आगे की कता कल सुनेंगे प्रिएंगे लोगा हम पहा की को हमें इसलिए की लिएक्ट उैस बेलोगा olmuş भब को वेड़ा उया हैं